हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी के बाद पेन को कैसे कंट्रोल किया जाता है? हेलो, मैं doctor Rohit Lamba, consultant orthopaedic और Joint Replacement Surgeon, Gurgaon से। आज बात करते हैं इस बारे में कि हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी हो जाने के बाद आपका पेन कंट्रोल करने के हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं। अब आज से 10-15 साल पहले किसी भी जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी के लिए ये कहा जाता था, चाहे वो हिप रिप्लेसमेंट है या knee replacement है, कि बहुत दर्द होता है, कई कई दिन तक मरीज़ को बिस्तर पर लेटना पड़ता है और कई दिन तक के बाद आप चलना फिरना शुरू कर पाते हैं, जिसमें चलने में भी दर्द रहता है। ये सब भ्रांतियाँ थी, भ्रम थे जो कि कई साल से फैलाए जा रहे थे और कई बार कुछ डॉक्टर्स भी इसमें आपको साथ में आपका रीइटरेट करते थे कि हाँ जी ऐसा होता है और काफ़ी देर लगती है रिकवरी में। मैं एक आज कहना चाहूँगा कि हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी एक ऐसी सर्जरी है जिसके बाद हम आपको बहुत कंफर्टेबल रख सकते हैं ड्यूरिंग सर्जरी, after surgery और सर्जरी के बाद जब आप चलना शुरू करते हैं तो जो डिफरेंस इन पेन है जो आपको सर्जरी से पहले चलने पे महसूस होता था वो आपको पहले कदम से ही पता लग जाता है, क्योंकि आपकी सर्जरी के आसपास का पेन इतने अच्छे से मैनेज होता है कि आपका जो आर्थराइटिस का पेन था वो सर्जरी हो जाने के बाद ज़ीरो, शून्य, नील हो जाता है और जिसके बाद आपको डेफिनेटली अपनी ओवरऑल लाइफस्टाइल में एकदम से पहले दिन से ही फ़र्क दिखना शुरू हो जाता है। As it is hip replacement surgery को वर्ल्ड की टॉप सर्जरीज में रखा गया है जिस जो क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकती हैं। तो ऑब्वियसली पेन रिलीफ इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कारण है। अब सर्जरी के दौरान होने वाला या सर्जरी के बाद का जो इमीडिएट सर्जरी के बाद का पेन है वो कैसे मैनेज करते हैं हम, उसको कहते हैं मल्टी मॉडल एनाल्जेसिया, यानी कि एनेस्थेटिस्ट जो है हमारी जो एनेस्थीसिया टीम है वो आपके पेन कंट्रोल के लिए मल्टीपल ऑप्शंस को एक साथ यूज़ करते हैं, जिससे आपको कंप्लीट पेन रिलीफ रहे और ना ना ही आपकी कोई मोटर पावर यानी कि पैरों को चलाने की ताकत कम हो, बट आपका टोटल पेन रिलीफ रहे। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें रहता है ड्यूरिंग सर्जरी हम क्या करते हैं, हम मोस्ट केसेस में 99% केसेस में स्पाइनल एनेस्थीसिया से काम करते हैं। तो जनरल एनेस्थीसिया यानी कि ट्यूब डालना और पेशेंट को पूरा बेहोश करना, इसकी ज़रूरत नहीं होती है अनलेस आपको ऐसी बीमारी हो जिसमें आपके स्पाइन में भी प्रॉब्लम हो। ऐसा कैसे, कौन से मरीज़ों में होता है? एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के मरीज़ों में ऐसा होने का चांस होता है क्योंकि उनकी स्पाइन पूरी तरह से फ्यूज्ड होती है, स्टिफ होती है, जाम होती है। तो ऐसी स्पाइन में एनेस्थीसिया का इंजेक्शन लगाना पॉसिबल नहीं हो पाता है सेफली, तो इस कारण ऐसे मरीज़ों में जनरल एनेस्थीसिया की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा बाकी सारे मरीज़ जो कि 95-98% के आसपास होंगे इस हिप रिप्लेसमेंट कराने वाले, उनका सर्जरी के दौरान स्पाइनल एनेस्थीसिया जिसके साथ में एपिड्यूरल एनेस्थीसिया भी दिया जाता है। तो इसी के साथ में यानी कि पीठ में एक छोटा सा बाल बराबर सुई का इंजेक्शन और उसी के थ्रू दवाई दी जाती है और उसी के थ्रू आपकी सर्जरी हो जाती है।
तो surgery के दौरान इससे कंप्लीट टोटल पेन रिलीफ रहता है और इसी टेक्निक को हम surgery के बाद भी यूज़ करते हैं। जब जिस टाइम पे आपको surgery के दौरान वो इंजेक्शन दिया जा रहा है, उसी टाइम एक छोटी सी पतली सी ट्यूब को वहीं पे रखा जाता है, जिसे हम कंटिन्यूस इन्फ्यूजन पंप के थ्रू हम उसमें दवाई दे सकते हैं। तो surgery के बाद भी उसी रास्ते से उसी तरह से आपको पेन रिलीफ दिया जा सकता है। तो एपिड्यूरल एनेस्थीसिया एक ऐसी टेक्निक है जिसके कारण हम मरीज़ को पहले दो दिन हो या तीन दिन होने वाले दर्द को ऑलमोस्ट निल कर सकते हैं, ये ऑलमोस्ट कम्प्लीटली पेन रिलीफ रख सकते हैं। इसके साथ में आ, कुछ ऐसे मरीज़ होते हैं जिनको एपिड्यूरल एनेस्थीसिया अगर नहीं दिया जा रहा है तो आजकल एक और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो हमारे एनेस्थेटिस्ट यूज़ करते हैं उसको कहते हैं फेशिया इलाइका ब्लॉक। अब फेशिया इलाइका आपके हिप के साइड में होने वाला रहने वाला फेशिया है, जिसमें अल्ट्रासाउंड की गाइडेंस से एनेस्थेटिस्ट जो है हमारे जो इंटरवेंशनल पेन स्पेशलिस्ट हैं वो आपको surgery के बाद में एक ब्लॉक देते हैं और उसी तरह से उसी एक छोटी सी ट्यूब छोड़ देने के साथ में, जिसके साथ में एक पंप अटैच्ड रहता है जो कंटिन्यूस इन्फ्यूजन से आपको दवाई देता रहता है, उस टोटल एरिया में आपको कंप्लीट पेन रिलीफ रहता है। इसको हम सेफली दो या तीन दिन तक यूज़ कर सकते हैं और मरीज़ को काफ़ी आराम रहता है उससे। इसके साथ में अगर सप्लीमेंट करना हो तो हम बहुत ही नॉर्मल सी दवाइयाँ, यानी कि पैरासीटामोल का इंजेक्शन या डाइक्लोफेनाक का इंजेक्शन या ट्रामाडोल का इन्फेक्शन, डिपेंडिंग ऑन पेशेंट की पेन थ्रेशोल्ड यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है हमें। तो ये एक total complete bouquet of options हैं, यानी कि बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिनको हम पेशेंट स्पेसिफिक होकर उसके साथ उस पेशेंट के हिसाब से एक प्लान डिज़ाइन कर सकते हैं। तो जब हमारे एनेस्थेटिस्ट मरीज़ को surgery से पहले देखते हैं, इवैल्यूएट करते हैं, तो उनकी पेन थ्रेशोल्ड को भी इवैल्यूएट करते हैं और उसी के हिसाब से प्लान करते हैं कि क्या इनको जनरल एनेस्थीसिया की ज़रूरत है या इनको स्पाइनल एनेस्थीसिया की ज़रूरत है, उसके साथ में हमें क्या नॉर्मल इंजेक्शन से हमें काम चल जाएगा, क्या हमें एपिड्यूरल एनेस्थीसिया देना होगा या हमें फेशिया इलाइका ब्लॉक देना होगा। तो ये वेराइटी ऑफ ऑप्शंस में से जो आपके लिए बेस्ट होता है उसका एक प्लान बनाया जाता है और आपके लिए यूज़ किया जाता है। तो पेशेंट को बेसिकली इतना कंफर्टेबल रखा जाता है कि surgery के बाद वो आराम से नॉर्मल पहले दिन भी इवन डे ऑफ surgery करवट ले सकें, बेड में आराम से लेट सकें, उठ सकें, खड़े भी हो सकें और अगले दिन डेफिनेटली खड़े होकर वॉकर के साथ में पूरा वज़न डाल के चलना शुरू कर सके विदाउट एनी पेन। तो ओवरऑल देखा जाए तो आज की तारीख में हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी एक almost comfortable pain pain free surgery है। और आपके इसी तरह के हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी से जुड़े और डाउट्स या क्वेश्चंस हों तो आप हमें लिखित नीचे दिए हुए नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं and we will get back to you. Thank you so much.